हर जीआई मटेरियल अच्छा नहीं होता। तो फ्रेंड आज इस वीडियो बात करूंगा जीआई प्रोसेस या गैल्वेनाइजिंग प्रोसेस के बारे में। Hot dip galvanizing process क्या होता है, cold dip galvanizing process क्या होता है, hot dip and cold dip galvanizing product में क्या Difference है एंड ये दोनों में से best quality कौन सा है एंड क्यों है। ओके, तो आप लोग इस video को देखते रहिए। सो हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है नजमुल खान, आप सब लोगों का हमारा चैनल crush of curiosity में स्वागत है। तो फ्रेंड, स्टील के ऊपर गैल्वेनाइजिंग करने से वो एंटी कोरोशन बन जाता है, वो जो प्रोडक्ट है उसका लाइफ बढ़ जाता है एंड वो लेस मेंटेनेंस खर्चा होता है। ओके, तो अब बात करते हैं कि कोल्ड डीप गैल्वेनाइजेशन क्या है। कोल्ड डीप गैल्वेनाइजेशन जिसको हम लोग electroplating galvanized नाम से भी जानते हैं। तो फ्रेंड, नेम से आप लोगों को पता चल गया कि यहाँ पे इलेक्ट्रिक का यूज होता है। तो ये जो पूरा प्रोसेस है इसको समझाने के लिए मैं एक प्रोडक्ट ले लेता हूँ जिससे आप लोगों को समझने में सुविधा होगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे वायर ले लेता हूँ जो ब्लैक वायर होता है। तो इससे पहले फ्रेंड मैंने बिलेट से ब्लैक वायर कैसे बनाया जाता है उसके ऊपर मैंने एक video बनाया, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप लोग जाकर वो video देख लीजिएगा, जिससे आप लोगों का जो वायर बनाने का जो कंसेप्ट है वो पूरा क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो ब्लैक वायर है इसको पहले एसिड में क्लीन किया जाता है, उसके बाद रिंसिंग किया जाता है एंड उसके बाद ये जो ब्लैक वायर है इसके ऊपर electroplating के लिए एक इलेक्ट्रो कंडक्टर सॉल्यूशन का बात है उसके थ्रू इसको पास करवाते हैं। एंड इस सॉल्यूशन में सोडियम हाइड्रोक्साइड भी यूज किया जाता है, जिससे जो मतलब ये जो प्रोसेस है इसको बूस्ट करने के लिए। ठीक है, तो ये जब ये वायर या स्टील यहाँ से पास होता है तो यहाँ पे जो जिंक है वो एज ए एनोड यूज होता है एंड ये जो स्टील एंड जो वायर है ये एज ए कैथोड यूज होता है। तो हम लोग के पास थोड़ा सा फिजिक्स का नॉलेज है तो हम लोग को पता है ये जो एनोड है ये पॉजिटिव आयन होता है एंड ये जो कैथोड है ये नेगेटिव आयन होता है। तो नेगेटिव हमेशा पॉजिटिव को अट्रैक्ट करता है, मतलब वो अपनी तरफ खींचता है। तो इसके थ्रू क्या होता है, ये जो स्टील है जो वायर है ये एज ए नेगेटिव आयन जाता है, कैथोड होता है। ठीक है, तो इसके चलते ये जो जिंक है ये धीरे धीरे इसके ऊपर कोटिंग बनना स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, तो ये, ये वायर पास होता है एंड इसके ऊपर कोटिंग बन जाता है। तो ये कोटिंग थिन होता है, उतना मोटा नहीं होता, ठीक है, उतना ज्यादा कोटिंग नहीं होता, लेकिन इसके ऊपर पूरा कोटिंग बन जाता है। तो ये जो प्रोसेस है इसमें कहीं पे भी आपका हीट जनरेट नहीं होता, एक कोल्ड वेट एनवायरनमेंट में पूरा प्रोसेस चलता है। तो इसके लिए फ्रेंड इसका नाम है cold dip galvanizing process. ठीक है, तो आप लोगों के समझ में आ गया कि cold dip galvanizing process क्या होता है। तो फ्रेंड इसके बाद बात करते हो hot dip galvanizing process क्या होता है। तो hot dip galvanizing process के लिए भी जो ब्लैक वायर है उसको पहले एसिड से क्लीन किया जाता है एंड उसके बाद रिंसिंग किया जाता है एंड उसके बाद ये वायर को एक फ्लक्स का सॉल्यूशन बनता है उसके थ्रू पास करवाया जाता है एंड जिसके चलते इसके ऊपर एक फ्लक्स का कोटिंग बन जाता है जो बेसिकली प्रिवेंट ऑक्साइड फॉर्मेशन के लिए किया जाता है, मतलब ऑक्साइड फॉर्मेशन नहीं होने देगा। ठीक है, तो उसके बाद इसको ड्राई करके एक मोल्टन जिंक बाथ बनाया जाता है जिसके थ्रू इस वायर को पास करवाते हैं। जब पास होता है जिंक बाथ के थ्रू तो इस वायर के ऊपर एक मेटालर्जिकल मतलब रिएक्शन होता है जिंक एंड Iron के बीच में, जिसके चलते एक जिंक Iron का एक एलॉय फॉर्मेशन होता है पूरा वायर के ऊपर, जिसके चलते एक रोबस्ट कोटिंग फॉर्मेशन होता है वायर के ऊपर। रोबस्ट कोटिंग इसको हिंदी में क्या बोले, मतलब एक मजबूत कोटिंग बन जाता है उस वायर के ऊपर, जो मतलब एक स्टील का पार्ट बन जाता है, ठीक है। तो इसी पूरा प्रोसेस एक हॉट एनवायरनमेंट में होता है, तो इसलिए फ्रेंड इसको Hot Dip Galvanizing Process कहता है, ठीक है। तो फ्रेंड आप लोगों को समझ में आ गया cold dip galvanizing and hot dip galvanizing. आप ये दोनों में Difference क्या है ये देख लेते हैं। तो Difference का बात करूं तो फ्रेंड यहाँ पे जो cold dip galvanizing process होता है ये एक वेट एनवायरनमेंट में होता है, जिसके चलते ये जो फिजिकल अटैचमेंट है स्टील एंड जिंक के बीच में वो उतना ज्यादा कॉम्पैक्ट नहीं होता, ठीक है। एंड इसका जो कोटिंग लेयर है वो यूनिफॉर्म नहीं होता, वो कहीं पे ज्यादा होता है कहीं पे कम होता है। एंड इसका जो कोटिंग अमाउंट है वो भी कम रहता है, ये आपका 5 से 30 ग्राम्स पर मीटर स्क्वायर इसके बीच में ही रहता है। ये आपको कम बजट में मिल जाएगा, आप खरीदने जाएंगे तो आपको cold dip galvanizing का प्रोडक्ट कम पैसे में मिल जाएगा, लेकिन इसका जो लाइफ है वो उतना ज्यादा नहीं है, ये जल्दी खराब हो जाता है। इसके ऊपर जो जिंक का कोटिंग है वो कम रहता है एंड एक फिजिकल अटैचमेंट है, इसमें तो एलॉय फॉर्मेशन नहीं होता कि एकदम बॉन्डिंग बहुत अच्छा से अटैच रहता है, तो ये जल्दी आपका वो जिंक चला जाता है, जिसके चलते ये रस्ट जल्दी पकड़ लेता है एंड मटेरियल खराब हो जाता है, ठीक है। तो फ्रेंड अदर हैंड पे आपका Hot Dip Galvanizing का बात करो तो वहां पे जो जिंक का कोटिंग है वो आपका बहुत ही बढ़िया कोटिंग मिल जाएगा। वहां cold dip galvanizing से Hot Dip Galvanizing में आपको कोटिंग ज्यादा मिलेगा, यहाँ पे हाई कोटिंग मिलेगा एंड वहां पे जो कोटिंग लेयर है वो आपका यूनिफॉर्म रहता है, ठीक है। एंड वो जो बॉन्डिंग है वहां पे एलॉय फॉर्मेशन होता है, जिसके चलते वो जिंक जल्दी हटता नहीं है, वो बहुत दिन तक लॉन्ग लास्टिंग होता है, ठीक है। वो एक बार आपको, हालांकि वो आपको ज्यादा पैसा से खरीदना पड़ेगा, लेकिन एक बार आप खरीद लेंगे तो वो बहुत दिन तक चलेगा आपको। मतलब इनिशियली आपको ज्यादा कॉस्ट देना पड़ेगा, लेकिन वो आपका लॉन्ग लास्टिंग होगा, ठीक है। तो यही Difference होता है cold dip and hot dip galvanizing product में, ठीक है। तो अल्टीमेट टेक्नोलॉजी एंड यूजेस का बात करूं तो Hot Dip Galvanizing का जो प्रोडक्ट है, जो मटेरियल है, वो best quality का होता है cold dip galvanizing से। ओके, तो फ्रेंड इस video में इतना ही। कुछ भी क्वेश्चन हो तो फ्रेंड नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हैं एंड मेरा काम अच्छा लगा तो सपोर्ट जरूर कीजिए। तो फ्रेंड इस video में इतना ही, सी you next video, तब तक के लिए बाय बाय।